हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics gyaan mukesh nayak YouTube channel पे। आज बच्चों हमारा टारगेट है ROTATIONAL DYNAMICS के एक्सरसाइज के सवाल सॉल्व करना। इसमें एमसीक्यूज है और न्यूमेरिकल जो होते हैं उसको भी हम लोग सॉल्व करके देते हैं। तो चलिए बच्चों, यहाँ पे सबसे पहले सवाल आता है, आपके टेक्स्ट बुक आपको सामने लेना है मेरे साथ और बैठना है। चलिए चूज द करेक्ट ऑप्शन। देखो, व्हेन सीन फ्रॉम बिलो, नीचे देखना भाई, क्या देखना है? The blades of ceiling fan. Fan है आपके घर में? फैन है ना भाई, फैन देखा, फैन तो फैन सीलिंग फैन है, revolve anti clockwise speed decrease कर रहा है। एंटी क्लॉकवाइज समझते बच्चों, ये ब्लेड ऑफ फैन है, या एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऐसे क्लॉक की उल्टी दिशा। तो एंगुलर वेक्टर जो है बच्चों वो एक्सियल वेक्टर होता है। कैसे होता है? Axial vector. ओके, अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊं तो थंब ऊपर जा रहा है, एंटी क्लॉक देखो थोड़ा सा कुछ गाइड में गलत आंसर दिया है इसका। एंटी क्लॉकवाइज तो थंब ऊपर जा रहा है मतलब एंगुलर वेलोसिटी ऊपर, ठीक है। अगर स्पीड इंक्रीज होती, देखो यहां पे ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है तो एंगुलर वेलोसिटी ऊपर। अगर बॉडी स्पीड अप कर रही है, आपके इसमें दिया वाला बॉडी स्पीड अप मतलब स्पीड इंक्रीज कर रही हो, तो बच्चों अल्फा का डायरेक्शन वही था, याद आपको याद आ रहा है। लेकिन देखो एंटी क्लॉकवाइज ही घूम रहा है ये भी, तो ओमेगा तो फिक्स हो गया बच्चों ऊपर, लेकिन अभी बॉडी स्पीड डाउन कर रही है, डिक्रीज कर रही है। बॉडी क्या कर रही है बेटा? बेटा नहीं, बॉडी स्पीड क्या कर रही है बच्चों, क्या कर रही है? डिक्रीज कर रही है, दिया है क्वेश्चन में। तो अल्फा का डायरेक्शन अपोजिट दिशा में होता है, अपोजिट दिशा में मतलब डाउनवर्ड होगा, ये ऊपर है तो ये डाउनवर्ड होगा। आपको यहां पे एंगुलर देखो इसमें पूछा है एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर एक्सेलरेशन, तो एंगुलर वेलोसिटी अपवर्ड करेक्ट है, ऊपर है, एंगुलर एक्सेलरेशन डाउनवर्ड करेक्ट है बच्चों। आपके आपकी टेक्स्ट बुक अगर हो आपके साथ तो मैं दरख्वास्त करूंगा सभी बच्चों को, अगर ये एग्जाम्पल देखना है तो आपके टेक्स्ट बुक में आपको मिलेगा, श्योर मिलेगा। ये टेक्स्ट बुक ओपन करो, आपके ही बुक्स में आपको ये एग्जाम्पल जरूर मिलेगा। मैं ये प्रूफ देना चाहता हूँ, देखिए ये, ये एग्जाम्पल है आपके सामने, ठीक है भाई। ये जो सेकंड एग्जाम्पल है जो दिया है यही लिखा है यहाँ पे, नहीं तो ऊपर पढ़ भी सकते हैं। It's along the direction of omega while during the decreasing the speed opposition of omega, opposite है, देखो ओमेगा ऊपर और अल्फा नीचे। कुछ कुछ बुक्स में इसका आंसर गलत दे दिया गया है, मैं नाम नहीं लूंगा किसी नोट्स का, लेकिन गलत आंसर है, आप देख लेना, ठीक है। इसमें है ए ऑप्शन ही है, किसी में बी दिया है, गलत दिया है, क्योंकि देखो एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज कहाँ दिया है एंटी क्लॉकवाइज? देखो through the motion of non uniform particle still the same plane in direction of alpha still along the axis of rotation, increase the speed along the direction रहता है। देखो अल्फा ये दोनों एक, लेकिन अपोजिट कब रहता है? जब डिग्रीज हो रहा है। ठीक है बच्चों, यहाँ पे पढ़ सकते हैं। Magnitude of tangential velocity changing during the non uniform circular motion corresponding the angular velocity में आल्सो चेंजिंग, ये पढ़ सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे ये बस ये डायग्राम देख लेना। चलो बच्चों, मैं यहाँ पे ज़्यादा चाय पे चर्चा नहीं करूँगा <laughs> क्योंकि मुझे आगे भी बढ़ना है। ओके बच्चों, तो ये सिंपल कॉन्सेप्ट था, ये पता होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं है। मैं आगे चलने वाला हूँ। क्वेश्चन नेक्स्ट, सेकंड नंबर का क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चंस क्या अच्छी तरह से पढ़ना बच्चों, पहले मैं हमेशा बोलता हूँ क्वेश्चन अच्छे। पार्टिकल ऑफ मास एम, दी वाला मास है बेटा वन के जी लिखा है, टाइड द 1.2 मीटर, मतलब एक स्ट्रिंग है बेटा और इसकी लेंथ, लेंथ मतलब इसका रेडियस होगा, क्यों होगा मैं बात करूंगा आपके साथ, आप टेंशन मत लो। Long string wire vertical circular motion, vertical circular motion उनका कहना है कि मेरे पास एक ऐसी स्ट्रिंग है जिसकी लेंथ बेटा 1.2 और इसको वर्टिकल मतलब ऐसे वर्टिकल जो कि टेबल फैन होता है, ऐसे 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 टेबल फैन घूम रहा है बच्चों, समझ में आ रहा है आपको? तो ये लेंथ ही इसका रेडियस बना है और ये 1.2 मीटर, समझे? ओके, लिखो परफॉर्म वर्टिकल सर्कुलर मोशन, मैंने आपको फील करवा के दिया under the gravity. Minimum speed, minimum मतलब हाईएस्ट पोजीशन की स्पीड दी वाली है यहाँ पे, इसको वी ए बी जो भी बोलते होंगे आप लोग देखना, ए बोलते थे, और वहाँ पे स्पीड होती बच्चों R G, sorry root of R G, और ये दी वाली बेटा 5 metre per second, root of R G की वैल्यू दी वाली। इसका मतलब, मतलब हाईएस्ट पोजीशन को ए बोला था, या रूट ऑफ आर जी की वैल्यू भी बोलूंगा मैं 5 मीटर पर सेकंड दी वाली। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, नीचे दिए गए स्टेटमेंट को सही या गलत है बताना है हमको। चलिए देखते हैं। Maximum speed must be 5 root of 5 होगी। मैक्सिमम मतलब देखो यहाँ पे एक्चुअल में यहाँ पे वर्टिकल मोशन करने के लिए मिनिमम हाईएस्ट पोजीशन पे स्पीड होनी चाहिए इतनी 5 मीटर पर सेकंड, इससे कम रही तो वर्टिकल मोशन कंप्लीट नहीं होगा। अब सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्पीड यहाँ पे रहेगी, बी पे, बी पॉइंट लिया था याद होगा, और वो थी रूट ऑफ 5 आर जी। इससे कम रही स्पीड यहाँ पे तो वर्टिकल मोशन नहीं होगा। मिड पोजीशन पे थी बेटा root of 3 R G minimum इतनी, लेकिन ये मैक्सिमम स्पीड इसमें से कौन सी लग रही है, 5 आर जी, तो वो लिख रहा बच्चों maximum speed V max of B है बेटा, और वो है अपने पास 5 रूट ऑफ आर जी। इसको सेपरेट करो, चलेगा ना बच्चों, ऐसे दो टाइम लिखा तो चलेगा, कोई टेंशन है, चलेगा ना ये, कोई टेंशन तो नहीं। चलो velocity of B, maximum speed of lowest position होती है, सबको पता है, ओके, और वो है मैक्सिमम मतलब एक्चुअली मिनिमम स्पीड है वो वर्टिकल मोशन करने के लिए। चलिए तो गड़बड़ मत करो, root of 5, okay sir, और रूट ऑफ आर जी की वैल्यू हम लोगों को 5 है, तो यहाँ पे जो लिखा है वो करेक्ट है बच्चों। वेलोसिटी ऑफ बी पोजीशन, इसको 5 पहले लिखेंगे, root of 5 metre पर सेकंड, मतलब मैक्सिमम स्पीड जो आ रही है एट लोएस्ट पोजीशन पे वो करेक्ट है बेटा, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Next, difference between the maximum and minimum tension along the string 60 newton. Actual में ये जो टेंशन होता है बच्चों, जो डिफरेंस था हमारा है ना, tension of B minus tension of A, इसका फार्मूला सिक्स एम जी लिखा होगा आपने, टेक्स्ट बुक में देख के आना है, जिसको पता नहीं है तो सिक्स एम जी, ठीक है। या tension of B position six M G होता है, क्योंकि हम लोग tension of A position string के ऊपर हाईएस्ट पोजीशन पे जीरो ही मानते हैं, जीरो में से माइनस करो टी ए की वैल्यू तो वही मिलेगी। तो चलिए सर, 6, मास कितना है बच्चों आपके पास 1, और जी की वैल्यू हम लोगों को यहाँ पे 10 लेना है, तो मुझे यहाँ पे 60 न्यूटन मिलेगा, मतलब tension of B minus tension of A difference between है बच्चों 60 न्यूटन। तो यहाँ पे 60 न्यूटन जो दिया है वो भी करेक्ट है, मतलब बेटा दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, पी आर क्यू, ऐसा कौन है, both the statement are correct. C option जो दिया है बच्चों इसको करेक्ट करो, सी ऑप्शन को करेक्ट करो, क्योंकि आप पता है दोनों दिए गए हैं स्टेटमेंट, ये करेक्ट है बच्चों आपके पास, कैसे है, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, next, select the correct statement about the formula. Okay करना है, select the correct statement about the formula. Expression for moment of inertia की बात करनी है, in the term of mass m, object and same distance parameter such as r is the radius, is the length, etcetera. Different object must have the different expression for moment of inertia. नहीं, कभी-कभी कोई भी दो ऑब्जेक्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम भी हो सकता है, हर किसी का डिफरेंट होगा पॉसिबिलिटी नहीं है। कभी-कभी किसी किसी के साथ सेम भी होता है, किसी किसी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी किसी के साथ सेम होता है। जैसे कि रिंग का डायमीटर का फार्मूला है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का M R square by four, और डिस्क का सेंटर से एक्सिस पास करो तो उसका भी M R square by four होगा, हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया अलग अलग ऑब्जेक्ट का हमेशा डिफरेंट ही हो ऐसा जरूरी नहीं है। या मैं बताऊं आपको, जो हॉलो स्फीयर है और रिंग का अगर सेंटर से एक्सिस पास करोगे तो बच्चे दोनों का सेम है, क्योंकि हॉलो स्फीयर को कट करोगे तो रिंग बनेगा, रिंग, समझे। चलिए, पहला तो गलत। दूसरा, when rotating about the their central axis hollow ring, अच्छा हॉलो रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, हॉलो राइट सर्कुलर कोन का है बच्चों, वो है बेटा M R square by two.
इसको आपकी बुक्स में ऐसा लिखा होगा one by M R square, right. Hollow ring circular cone का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है बच्चों, सेंट्रल से एक्सिस पास करोगे तो one by two M R square. Okay, disc have the same expression of moment of inertia. Yes, disc का भी वही है, सेंटर से एक्सिस पास करोगे M R square by two है। क्या प्रूफ है सर आपके पास? हाँ, बी ऑप्शंस करेक्ट है, प्रूफ भी देता हूँ। चलिए देखते हैं। आपको टेक्स्ट बुक निकालनी बच्चों आपकी, क्या आपके पास टेक्स्ट बुक है बच्चों? आपको टेक्स्ट बुक निकालनी है। ये टेक्स्ट बुक के लास्ट पेज पे आओगे, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, हाँ आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, यहाँ ये दिख रहा है आपको, अच्छी तरह से पढ़ो बच्चों। क्या आपको ये देखना है बच्चों, क्या देखोगे? थिन रिंग डायमीटर जो है, नहीं डिस्क का, डिस्क का है बच्चों, रिंग हॉलो रिंग, डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है बच्चों, हाँ ये यूनिफॉर्म डिस्क या सॉलिड सिलेंडर, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखो यहाँ पे दिया है बच्चों, देखो इसके ऊपर ध्यान दो, one by two M R square, ये डिस्क का देखो यूनिफॉर्म डिस्क और सॉलिड सिलेंडर, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया रिंग का M R square by two है यहाँ पे। चलो अभी सर्कुलर राइट कोन देखना है, लास्ट में जाओ, लास्ट में जाओ बच्चों, देखो ये देखो uniform hollow right circular cone, cone का भी हाफ एम आर स्क्वायर, ये कोन का सेम ही कि नहीं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और इसी में तो यही तो लिखा है बच्चों, वही तो बोल रहा हूं मैं, different object have different expression, नहीं सेम भी हो सकता है, ये गलत बताता है। बी बराबर है when the rotating about the their central axis hollow right circular cone का एम आर स्क्वायर बाई टू था, और डिस्क का भी एम आर स्क्वायर बाई टू, मतलब करेक्ट ऑप्शंस भी है बच्चों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चार नंबर का क्वेश्चन देखो अच्छी तरह से। In a certain unit the radius of gyration of uniform disc about the central and transverse axis. I will repeat, questions को समझिएगा कि मुझे यूनिफॉर्म डिस्क में से सेंट्रल और ट्रांसवर्स एक्सिस कर दिया तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो दिया है radius of gyration sorry 2.5 की, its radius of gyration about tangent to its plane. वही बच्चों इसका कहना है, मेरे पास एक रिंग है भाई, और इस रिंग के में से सेंटर से एक्सिस ऐसे ट्रांसफर किया, आर पार पार किया मैंने, इसको लगे तो मैं व्हाइट कलर से डिस्क है फील देने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है बच्चों, कोई टेंशन है। और इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उनका कहना है नहीं, रेडियस ऑफ गायरेशन है, और इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two, और इसका के सी दिया वाला बेटा मुझे 2.5, रूट है क्या, रूट में है, राइट है बच्चों। इसका कैसे निकालेंगे हम लोग अभी देखो, ये एम आर स्क्वायर है बेटा डिवाइड बाय टू, और यहाँ पे एम के स्क्वायर आई के जगह पे, बात समझ में आ रही है ना, I is the moment of inertia, लेकिन रेडियस ऑफ गायरेशन के हिसाब से रखना है तो ऐसे रखेंगे हम लोग। तो इसका मतलब एम एम गेट भी कैंसल, एम एम गेट भी कैंसल, तो ये के सी का स्क्वायर है बच्चों आर स्क्वायर बाई टू, और इसकी वैल्यू दी वैल्यू है हमारे पास के सी की, वो बाद में देखेंगे। चलिए, और के सी की वैल्यू क्या दी वाली है, के सी की भी वैल्यू है मेरे पास, देख लेते हैं के सी की जो वैल्यू है बच्चों, अगर ये के सी को तो ये रूट में आर स्क्वायर बाई टू, और इसकी वैल्यू है बच्चों 2.5, इनका कैलकुलेशन होके ये मिला है। चलिए सर, अब आगे question, radius of gyration about the tangent to its place. Okay, radius of gyration, tangent क्या होता है बताता हूं। यही रिंग है बच्चों, रिंग वही है, बस अभी जो एक्सिस पास कर रहा हूं वो ऐसे एक्सिस है बच्चों, ये एक ऐसा टेंजेंट टू इट्स प्लेन, मतलब ये दिखाई दे रहा है आपको। और इसको भर के लेता हूँ क्योंकि डिस्क रिंग लगती है, इसलिए मैं ऐसे भर के लेता हूँ, बाकी कुछ नहीं। ये सिनेरियो बच्चे इसके अंदर, ठीक है। ये जो एक्सिस है बच्चों वो आईसी आईडी बन रहा है, डायमीटर बन रहा है बेटा, आईसी बनता है अगर ये ऐसा एक्सिस पास हो जाए ऐसा, इसको किसी सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल को धक्का ना लगे, अंदर से चला जाए, ये आईसी होता है। और आईडी मतलब डायमीटर, ऐसा आईसी सेंटर से तो पास हो रहा है बट डायमीटर बन रहा है, इसलिए आईसी आईडी लिखा है। और जो एंड में से पास हो रहा है इसको आईओ कहते हैं, पता है ना बेटा। और इसी का एक प्रिंसिपल होता है पैरेलल एक्सिस का, IO is equal to IC plus M H square, H is the diameter, H sorry distance between होता है, तो वो रेडियस है बेटा। देखो दो एक्सिस के बीच में जो अंतर है वो आर है, तो इसलिए आई ओ आई सी को I D बोलना है, और I D का फार्मूला है डिक्स सॉरी किसका, डिस्क का M R square by two. अगर जिनको पता नहीं है लिख लो, M R square by four है, ये एम और एच के जगह पे आर स्क्वायर. भैया आता है ना मल्टीप्लिकेशन, फोर वन जा फोर प्लस वन फाइव, ये फोर एज इट इज, तो five by four M R square. दोबारा देखो, फोर वन जा फोर, फोर और ये यहाँ पे कुछ नहीं मतलब one five, four as it is, तो एम आर स्क्वायर. मतलब बच्चों यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं sir five by four M R square, और आई ओ की वैल्यू जो बच्चों M K square, radius of gyration के हिसाब से। जैसे इसके आई की वैल्यू एम के स्क्वायर रखा था, लेकिन C is the centre axis pass हुआ था, अब ये के ओ लिखना पड़ रहा है एंड में से, तो, तो सेम वाले टर्म को खा लो सर, एम से एम को खा लो। क्या आप समझ पा रहे हो बच्चों, समझ पा रहे हो? Got it? मुझे बताओ मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको five by two एक ही तो बात है ना बच्चों, एक ही तो बात है ना। अगर इसमें किसी को दिक्कत है तो बताओ। देखो फाइव, हाँ सर आर स्क्वायर लिखा है, ये फोर को टू मल्टीप्लाई टू, क्योंकि के स्क्वायर बाय टू को के सी स्क्वायर लिख सकता हूँ, के सी मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं K O square five by two K C square, right है। लेकिन के सी की वैल्यू मुझे पता है सर रूट टू पॉइंट फाइव है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ K O square is equal to five by two और ये टू पॉइंट फाइव। सर ये रूट के बाहर कैसे लिखा? के सी का स्क्वायर किया तो ये रूट के बाहर आएगा ना, रूट के बाहर आएगा बेटा। और ये भी ढाई है सर, के ओ स्क्वायर ये फाइव बाई टू मतलब ही टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव। अगर सर इसको रूट हटाना है, भाई ये रूट में डालते तो एक ही बाहर निकालता, मतलब टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मीटर देख लेना भाई, जो भी है कोई टेंशन नहीं है। तो आंसर बी मिल रहा है, बी आंसर मिल रहा है बच्चों मेरे पास। कोई शक है तो बता सकते हो। उम्मीद कर रहा हूँ कि सबको सब कुछ समझ में आ रहा है। टू पॉइंट फाइव मीटर सेंटीमीटर जो भी दिया हो, है ना, जो भी होगा। उम्मीद कर रहे बच्चों बी ऑप्शन है। जिनको नहीं समझा दोबारा, एक रिंग है बच्चों, सॉरी डिस्क है, डिस्क में से सेंटर एक्सिस पास किया, उसका moment of inertia M R square by two है, लेकिन आईसी की वैल्यू के के फॉर्म में रखना, IC is equal to M K square. देखो यस, रेडियस ऑफ गायरेशन का फार्मूला पता होना चाहिए, बस यहाँ रखा है आई की वैल्यू, एम एम कैंसिल करके के सी की value R square by two, या इसका रूट स्क्वायर गया तो ये रूट में आएगा, लेकिन इसकी वैल्यू दी वाली है गिवन टू पॉइंट फाइव। मैंने बोला वैसे टेंजेंट टू इट्स प्लेन, तो इसका फार्मूला डायरेक्ट याद करो, दिमाग मत लगाओ, अगर नहीं दिमाग चल रहा है तो भाई five by two M R square, ठीक है। और आई के जगह पे एम के स्क्वायर, जैसे ये इसका आई सी की वैल्यू है वैसे इसकी एम एम कैंसिल, तो मैंने बोला इसको ऐसे भी लिख सकते, फाइव बाई टू लिखो और आर स्क्वायर बाई टू, एक ही बात है। मैंने बोला यार इसकी वैल्यू मुझे के सी स्क्वायर पता है, और के सी स्क्वायर मतलब ये रूट के बाहर आएगा, बस डिवीजन करके इसका भी two point five, two point five common निकाल के बता दिया। पांचवा लास्ट क्वेश्चन से ये एमसीक्यूज में फॉलोइंग केसेस। ओके सर, देखो a planet revolving in elliptical orbit, नहीं और एक क्वेश्चन है, प्लैनेट रिवॉल्विंग इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव कर रहा है, ठीक है, okay sir. Planet revolve in a circular orbit, principle of conservation of angular momentum come in the force which of this. अरे भाई ये तो बहुत ही नजीक नजीक हो गए, ठीक है। ओनली ये देखो, मैं थोड़ा सा इसको ये ऑप्शंस को ऐसा करूंगा, ये ए बी, ये सी, ये डी, ठीक है, ओके, दिख रहा है आपको?
ओके, चलिए इसमें से आपको आंसर देना है भाई। इसमें दोनों भी, भी कंजर्वेशन लॉ लागू होगा, क्योंकि conservation law neither be created nor be destroy, only convert from angular momentum conserve दोनों भी, भी होगा, क्योंकि दोनों गोल घूम रहे तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होता ही है। ओके, तो बोथ होना चाहिए, both P and Q. Yes, C options को टिक मार्क करो, सी ऑप्शंस को टिक मार्क करिए। बहुत इजी और सिंपल क्वेश्चन था, दोनों भी कंजर्वेशन हो जाएगा, दोनों का भी सी ऑप्शन इज करेक्ट है, कंजर्वेशन, क्योंकि बॉडी गोल घूम रही भाई तो मोमेंटम कंजर्व होगा। जैसे मैं बता दूं डंबल्स का एग्जांपल याद होगा तो मैंने बोला भैया देखो ऐसे घुमाओ तो खाली मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ रहा है, लेकिन ओमेगा क्या हो रहा है बच्चों, कम होगा। अगर मैं ऐसा करूं तो ओमेगा कम, क्या ज्यादा, ज्यादा, आई कम। तो वैसे ही है, दोनों सर्कुलर ऑर्बिट में मूव हो रहे हैं, इलिप्टिकल हो या सर्कुलर ऑर्बिट हो, दोनों में मोमेंटम कंजर्व होगा। चलिए ये क्वेश्चंस डायरेक्ट टेक्स्ट बुक में दिया है, थोड़ा सा चेंज किया है बस। कैसे देखते हैं, a thin walled hollow cylinder rolling down the incline without slipping at any instant, ratio rotational kinetic energy, rotational kinetic energy का के स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर होता है बेटा रेशियो। ओके, ट्रांसलेशन काइनेटिक का वन होता है और टोटल काइनेटिक एनर्जी का one plus K square upon R square होता है। सर कहाँ प्रूफ है? हाँ चलो देखते हैं, प्रूफ देखते हैं। अगर आपको प्रूफ ही चाहिए तो ये यहाँ पे लास्ट का पेज ओपन करते हैं। क्या करेंगे बच्चों, लास्ट का पेज ओपन करते हैं और यहाँ दिखाते हैं। चलो ध्यान देना है, देखो ट्रांसलेशन काइनेटिक एनर्जी वन, इनका रेशियो लेना है तो वन लिखते हैं। रोटेशनल को नहीं, ये नहीं, ये नहीं, कहाँ तो गया, थोड़ा सा ऊपर लेके जाना पड़ेगा, सॉरी सॉरी मेरे भाई, ये देखो देखते हैं, ठीक है। ये देखो ट्रांसलेशन काइनेटिक एनर्जी वन लिखा है, रोटेशनल का K square by R square और टोटल एनर्जी का ratio one plus K square upon R square. बस इसमें आगे पीछे किया, रोटेशनल को पहले लिखा, पहले लिखो रोटेशनल को K square upon K square upon R square लिखा, इस टू ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन का ratio one is to total kinetic energy का रेशियो क्या है बच्चों हमारे पास, one plus K square upon R square. समझ रहे हैं? बस ऐसे लिखा है मैंने, लिखा है बच्चों। चलो वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। पहले कौन है, रोटेशनल, इसलिए K square upon R square, translation one और काइनेटिक, टोटल काइनेटिक एनर्जी का ये रेशियो है। ओके सर, लेकिन मुझे कुछ वैल्यूज दी गई है, गिवन है सर, क्या गिवन है चलिए देखते हैं। Thin wall hollow cylinder rolling down incline, hollow cylinder मतलब बच्चों रिंग, हलो सिलेंडर मतलब क्या होती है, रिंग होती है। हलो सिलेंडर, हलो सिलेंडर ऐसा, उसको मैं कट कर दूं तो बच्चों यहां से कट करो तो एक रिंग बनेगी, एक रिंग बनेगी, ऐसे रिंग बनेगी।
बच्चों एक बात बताता हूँ, पेन है, पेन की रिफिल निकालो और इसके टुकड़े टुकड़े करो, रिंग बनेगी, छोटी छोटी रिंग बनेगी, बनेगी कि नहीं? और रिंग के लिए K square upon R square के लिए वन वैल्यू है। सर कोई प्रूफ है आपके पास? चलिए दिखाता हूं बच्चों आपको, मैं झूठ नहीं बोलूंगा भाई। देखते हैं, देखते हैं, देखो कहाँ गया भाई, कहाँ गया, यहां कहीं तो होगा, एक मिनट सर्च करते हैं तुरंत। देखो फॉर रिंग, देखो या हलो सिलेंडर, देखो यहाँ पे टिक मार्क कर दूं क्या, देखो ये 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 सेंटेंस पढ़ो, दिख रहा है सबको, K square by R square is equal to one for ring और हलो सिलेंडर रहा तो वही चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं। चलिए इसकी वैल्यू वन रखो सर, फिर हाँ सर ये तो ऑलरेडी वन है, इसकी वैल्यू रखने की जरूरत नहीं। यहाँ पे one K square plus R square, इसकी वैल्यू वन है सर, तो क्या होगा one is to one, one plus one two, देखो ये रेशियो होना चाहिए one is to one is to two, yes A option is correct है बेटा, ए। ठीक है, तो ये एमसीक्यूज है, आपको अच्छी तरह से करना है। इसके बाद अगर आपको न्यूमेरिकल चाहिए तो कमेंट करो, शेयर करते चलो ताकि बच्चों को रियल कंटेंट मिले और रियलिटी पता लगे। तो चलिए बाय, जय हिंद जय भारत, इसी के साथ खत्म करते, bye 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 bye.